दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होटो, अभी जरूर सब्सक्राइब कर ले और पाए दुनिया भर की रोचक खबरे फटाफट, थेंक्यू. आज हम आपको बताएंगे बाबा रामदेव फितनेस का राज. बाबा रामदेव सबको फितनेस का मंतर सिखाते हैं. सबको योग के बारे में बाताते हैं. ला, किन क्या आपने कभी सोचा है कि बाबा रामदेव के स्वस्थ और सेहतमन जीवन का रहे से क्या है? वो फिट रहने के लिए क्या खाते हैं? हम आपको आज बताएंगे कि वो फिट रहने के लिए क्या क्या खाते हैं और कितना खाते हैं? सुबह का नाश्ता बाबा रामदेव उठने के बाद एक गिलास गर्म पानी में आवला और एलो वेरा का जूस मिला कर पीते हैं उसके बाद नाशते में मुनक का अंजीर खाते हैं साथ ही पांच सेकंड साथ बादाम और दो सेकंड तीन अख्रोट के पानी में विगोकर नाश्ते में लेते हैं. इसके अलावा आधा कटोरी अनकुरे तनाज भी लेते हैं. तुपहर का भूजन. तुपहर के भूजन के में हरी सबजिया और एक कटोरी दही भी लेते हैं. रात का भूजन. बाबा रामदेव रात में फल के साथ एक गिलास दूढ लेते है रामदेव बाबा कहते है कि अगर आप जिल्गी में हमेशा स्वस्थ रहना चाहते हैं, तो हमेशा खुश रहें. सकारात्मक सोचे और अपने आत्म विश्वास को कभी भी कमजोर न पढ़ने दें. Like, comment, share this video and don't forget to subscribe this channel for more videos.